कुछ लोग अपने सफेद बालों को छुपाने के लिए मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं, तो वहीं कुछ लोग अपने बालों को शाइनी और बालों का कलर चेंज करने के लिए मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं। वैसे तो बालों को कलर करने के लिए बाजार में बहुत सारे प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, लेकिन इसमें केमिकल ज़्यादा होने के कारण इसके इस्तेमाल से कई लोगों को साइड इफेक्ट्स भी हो जाता है। इसलिए लोग मेहंदी का इस्तेमाल करना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि यह नेचुरल होता है। मेहंदी बालों को कलर करने के अलावा भी कई तरह से बालों और स्कैल्प की देखभाल करती है। औषधि की तरह काम करने वाली मेहंदी स्कैल्प में डैंड्रफ और बाल झड़ने की समस्याओं को कम करती है। इसमें पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल गुण स्कैल्प को इन्फेक्शन से बचाने का काम करते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें मेहंदी लगाने का सही तरीका नहीं पता होता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको मेहंदी में क्या-क्या मिलाकर लगाना चाहिए और इसे लगाने का सही तरीका क्या है। पहला है हेयर ऑयल मसाज करें। जब भी आपको अपने बालों में मेहंदी लगाना हो तो एक दिन पहले अपने बालों और स्कैल्प पर हल्के गुनगुने तेल जो डबल बॉयलर विधि से गर्म किया गया हो उससे अच्छी तरह से मसाज करें। इसके लिए आप कोई भी हेयर ऑयल ले सकते हैं। इसके बाद अगले दिन बाल धोएं और फिर मेहंदी लगाएं। दूसरा है मेहंदी में इन सामग्रियों को मिलाकर लगाएं। बालों में मेहंदी लगाने से पहले मेहंदी में आंवला, शिकाकाई और रीठा पाउडर के अलावा अंडों का पीला भाग यानी कि जर्दी, कॉफी पाउडर, आवश्यकता अनुसार चाय पत्ती का पानी भी उबालकर डालें। मेहंदी भिगाने का सही तरीका। इन सारी बताई गई सामग्री को एक प्लास्टिक या कांच के बर्तन में मिक्स करें। उसके बाद इस मिश्रण को एक दिन के लिए अच्छे से ढक कर रख दें। अगले दिन आपको मेहंदी के ऊपर वाले लेयर सूखी लगे तो इसमें आवश्यकता अनुसार चाय पत्ती का पानी मिला लें। अब जानते हैं मेहंदी बालों में लगाने का सही तरीका क्या है। जब भी आप अपने बालों में मेहंदी लगाएं तो अपने हाथों में दस्ताने पहन लें। इसके बाद बालों को दो भागों में बांट लें। अब दो भागों में बटे बालों को और छोटे-छोटे हिस्से के बाल बांट लें और थोड़े-थोड़े बाल लेकर उनकी जड़ों से लेकर छोर तक मेहंदी लगाएं। पूरे बालों पर मेहंदी लगाने के बाद जूड़ा बना लें और बची हुई मेहंदी को जूड़े पर अच्छी तरह से लगा लें। मेहंदी लगाने के बाद अपने बालों को दो से तीन घंटे के लिए ढक कर रखें। उसके बाद बालों को नॉर्मल पानी से धो लें। बाल धोने के बाद हेयर ऑयल से अच्छी तरह से मसाज करें और फिर अगले दिन शैम्पू से अपने बाल धो लें। बालों में कंडीशनर लगाना भी ना भूलें। तो इस तरीके से आप मेहंदी बालों में लगाते हैं तो आपके बाल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत, सिल्की, शाइनी और लंबे होने के साथ-साथ बहुत ही जल्दी बढ़ने भी लगेंगे।